हेलो गाइस हेलो अलब यू हम आपको इगनु बीए के लास्ट टैनियर के कोश्चन आंसर करा रहे हैं जिसमें यह आपका सब्जेक्ट है यह सो बारा के शिक्स चैप्टर कर मैं आपको बना चुकी हूं यह सेवन चैप्टर हम कर रहे हैं जिसका फर्स्ट पार्ट अप्लोड है तो इसके वीडियो आप पड़े हुए है आप उन्हें चैक के लिजिए का प्ले लिस्ट में वहां आपको बिल जाएंगे इस चैप्टर के बचिवे कोश्चन आज हम इसमें कम्प्रीट कर लेंगे इस वाले वीडियो में चलिए स्टार्ट करते हूं थार्ड कोश्चन आपका है इसमें आप से पूचा गया है कि अंतर विवा प्रथा और बहिर विवा प्रथा और अनलों विवा को परिभाशित केजिए यह तीन तरह के जो विवा हैं इनको आपको बताना है इनको इनकी परिभाशा आपको देनी है कि अंतर विवा क्या होता है अंतर विवा क्या है तीन की जगाए कि दो नंबर में एक भी पूछा जा सकता है कि सिंगल क्या नंतर विभा जैसे की इसकी नाम से पता चलता कि अपने अथ्वा करते हैं घर्ण सांस्त्रों के अनरोब drives हिंदों को अपने वरं में ही विभा की आग्या होती है। कि धर्म सास्त्रों के अंसार क्या है कि हिन्व करते हैं अब अपने वण में लेकिन आज जातियां अनेकों जातियों में बढ़ चुकी हैं तो पर जैतियों सब्सक्राइब इसलिए अपनी ही जाती में या उप जाती में भी विभा सम्वन्द स्थाफित करता हैं यह बात अम लागू नहीं होती जोगी पहले होती थी उत्तरवैदिक कालतर ब्रामर छत्रिये तथा वैस तीनों वणों का इक ही नाम के नाम से पुकारा जाता था इन्ही तीनों वणों में व्यक्तियों के वैवाही सम्मन्द स्थापित करने पर कोई रोक नहीं थे सूद्रों से ही दूरी रखी जाती थी उस टाइम क्या होता था कि सूद्रों से दूरी रखी जाती थी लेकिन तो उस टाइम जो था कि जो दूरी रखी जाती थी वह किल सूद्रों से रखी जाती थी बागी चातियों में तीन वण थे उन्में दूरिया नहीं रखी जाती थी पीनो पभणो के एक ही नाम तूम पोकालार जाता है फिर और केबर इनसे किलों दूरी रखते थे इन से दूरी रखिए जाती ही ती Okay उपजातियों के निर्मान के साथ ही प्रतिय व्यक्तिका यही अनिबार नहतिक कर्तब हो गया है कि वह अपनी उपजाती में ही विवा करने लगे हैं उप जातियों के बाद लोग अपनी ही जाती में विभा करने लगे हैं इसके महत्र क्या क्या हो सकते हैं इन नियमों के द्वारा बिसेसी करण की प्रक्रिया को प्रोसहन प्राप्त हुआ इस प्रकार के बिभा में भी पती पत्मी एक ही जातिके होने के घारण संस्कृतिक भिन्यताएं नहीं रहती है जब एकी कास्ट में भिन्यताएं नहीं रहती है अगर आप इंटर कास्ट में जब शादियां होती थी तो या आज भी जो शादियां इंटर कास्ट में होती है वो संस्कृतिक भिन्यताएं वहाँ पर होती है ठीके वहां के तौर तरीके दोनों लोगों के अलग-अलग होते हैं कहने का मतलब यह है और अंतर विभा की सहता सी परिवार में संगठन को प्रोश सहन मिलता है अंतर विभा की सहता से क्या होता है कि परिवार में परिवार की संगठन को प्रोश सहन भी मिलता है इस प्रधा में परस पर अनकूलता का अनकूलता विद्धिमान होती है यह परंपरा को अच्छा माना जाता है आप इसे कह सकते हैं बहिर विभा, अब बहिर विभा का क्या मतलब है, सेकिंड हैडिंग आप डालेंगे, हैडिंग सारी आप हाइलाइट करके डालेंगे, बहिर विभा का तात्पर है, अपने रख्त सम्हू की अंतरगत, आने बाले सदस्यों से विभा ना करना, अंतर विभा का मतलब क्या होता ह कि अपने कि अपने रंग्त समूं में लोग आते हैं उसे विभाः ना करना इसलिए अन्तर्वत्र से capture all विभार ना करना इसका ने था कि दो अध्र और पंडगी धरनाए हैं जिनकी अंतरगत आने वाली कन्या से बिभा नहीं किया जा सकता आपने सुना होगा कि एक गोत्र में शाधिया नहीं होती है कि गोत्र सें होता है तो भाई भेहन हो जाते हैं तो यहीं यहां पर बताया गया है कि एक गोत्र में शाधिया नहीं होती तो आपके निकट तम रख्ट संबंद होते हैं ऐसा माना जाता है कि यूबक यूरतियां एक दूसरे की भाई बहन है ऐसा माना जाता है जो एक गोत्र के लोग होते हैं वो आपसे भाई बहन होते हैं इसलिए इन सदस्यों में अपने गोत्र के सदस्य से विभा करना अच्छा नहीं माना जाता यही कारण है कि गोत्र में शादियां नहीं होती है प्रवर वहिर विभा का क्या मतलब है इसे लिए आप हाइलाइट करके लिखेंगे प्रवर वहिर विभा बैदिक काल में एक ही रिशी अथवार जो बैदिक काल में रिशी प्रता जो पूरवज हुआ करते थे बैदिक काल में एक ही रिषी अत्वप उनके पूर्वज के नाम का उच्चारण करने इबाले ब्यक्ते धीरे धीरे अपने आपको एक ही वंस का सदस से मानने लगे और इसलिए आपस में विवहा संबंदों को अनैतिक समझा जाने लगा यहां पे जो रिषी होते थे और उनके पूर्वज होते थे वो आपस में कमणने एक ही बंस के आप नहीं होता रहां इसी को प्रवर्व बहिरभा कहा जाता है नेक्स्ट है इसमे है आप लगे सांब को ट्के कि सह पिंड बहिर बिवा का क्या मतलब है इसमें दो मुख धाराएं बताए गए हैं इसके दो मुख आधार हैं इसके दो मुख आधार क्या क्या हैं जो सब पिंडिता को प्रकट करते हैं सब पिंड़ता को प्रगट करने वाले दूआ अधा है, मिताच्रा के अनसार पिंड का अर्थ होता है, समान रख्त कड़ों से लगाया जाता है, इसका क्या मतलब होता है, मिताच्रा के अनसार इन्होंने बताया है, कि पिंड का अर्थ इन्होंने बताया है, कि समान रख्त कड मावेस माना जाता है और इसलिए पिता पक्ष की साथ और माता पक्ष की पांच पीडियों के सदस्यों के मद्द विभार नहीं किया जा सकता इनमें याद रखेंगे थोड़ा से भ्यान देंगे इसला इनको कि पिता पक्ष की जो पांच पीडियों होती हैं माता पक्षची साथ पीडुट्यां और माता पक्षची पाँंच पीड़ियों की भीच, विभा संबन्द नहीं होते हैं महत्व, इस प्रकार के विभा का महत्फ हूंब फहलु यह रहे है कि रख्ट संबंधियों वा सम्हू के अंदर नैतिकता को पुर्चान दिया जाता है इसमें क्या हुआ है कि इसके अंदर नैतिकता को पुर्चान दिया गया है साथ ये पारस पर एक संघर्सों की इस्थिती से बचाता है ये पारश्बिस संगर्षों के इस्तिती से भी बचाता है लोगों को और धिन में सम्हू कोई एक दूसरी की निकट आने का और सर प्रदान करता है दूसरे जो सम्हू हैं भूबिस आपस में एक दूसरी की निकट आ सकते हैं है this looks Epic T accumulate हैं इसमें इसके सहें जो वहीर विभा है का नियव है यह समाज को प्रागर सील बनाता है ऐस Came नेक्स थार्ड पाइंट में इसका क्या बताएंग है अनिलूम विभा इनको सिंगल सिंगल भी आप से पूछा जा सकता है अनिलूम विभा के नियम के अंसार पती का इस्थान पत्मी के इस्थान से सदैर उचा होता है इन नियमों का पालन करने वाले व्यक्ति अपने पूत्रियों के लिए उन व्यक्तियों की खोच करते हैं जिनकी सामाजिक प्रतिस्था उनकी अपनी सामाजिक इस्थिती से उची होती है प्रतीर जात में विविन उप जातियां इस्तरी करत तरीके से विवस्थि संभू में बटी होती हैं अनलों बिवा का नियम प्रतीक अंतर बिवा संभू में रहकर कार करता है प्रतिलों बिवा में लड़की का बिवा निम्न जाति के लड़के से होता है अब यहाँ पर दिहान दिजिए कि प्रतिलौम विभा में क्या होता है प्रतिलौम विभा में तो लड़की का वेवा है वो निम निचाति के लड़के से होता है धर्मि ग्रंथ इसकी जाजब नहीं देते हैं महत क्या है इंका इंपोर्टेंस क्या है महत की द्रस्प से देखा जाए तो इस ब्यवा की विवस्था स्रिफ इसलिए थी कि व्यक्तियों में उच्छ उच्च कुलीनता बनी रहे इसे क्यों मानिता दी गई थी महत इसको क्यों था यह जो ब्यक्ति हैं उसकी विवस्था इन में बनी रहे और इस प्रधा के अनिसार बेवहाय यूगल से उत्तम संताने उत्पन हो सके और उनकी कुल को उच्चता प्राप्त होती थी इस तरह की विवा को इसलिए माने ता थी क्योंकि यह माना जाता था कि इस तरह की विवा से जो संताने होगी वो उत्तम संताने उत्पन होगी और कुल को भी उच्चता प्रदान होगी इसके सिवाए इस प्रकार के विभा से दोस अधे कुद्पन हुए जब कि इस तरह की विभा से क्या हुआ दोस जाधा कुद्पन हुए इसके कारण समाज में अनीक बुराइया ब्याप्त हुए इस तरह की विवास से समाज में बुराईयां भी बहुत सारी पैदा हो गई चलिए आए वोप आपको समझ में आया होगा यह नेक्स पॉस्चन से आपसे पूछा गया है कि विभा के अंतरगत संपत्ती के अंतरण से होने वाले दो प्रमुक प्रकार क्या है तो इसमें आप बताएंगे कि विभा के समय बधुपक्च और बरपक्च के बीच भौतिक चीजों का लेंदेन होता है आप जानते होंगे कि जो भौतिक चीजे होती है उनका बड़ी मात्रा हमारे लेंदेन होता है जिसके दो रूप होते हैं पहला इस प्रकार के अंतरण में समपत्ती बर पक्च की ओर से बधुपक्च की ओर जाती है यह परमपरा निम्न स्रेड़ी की जातियों में पाई जाती है यह परमपरा आप ध्यान रखेंगे कौन से परंपरा किस जाती में पाई जाती है इस प्रकार की क्या है इस प्रकार की अंतरण में संपति बर पक्ष की ओर से बधू पक्ष की ओर जाती है और यह परंपरा कहां परिस्तित है यह निम्न स्रेणी की जातियों में यह परंपरा पाई जाती है इसका सवरूप प्रती एक छेत्र जातियों जनजातियों में अलग-अलग होता है ये कोई निश्चित नहीं है हर जगे अपनी सुधा अंसार और अलग-अलग होता है ऐसा कोई नहीं है कि हर जगे एक जिसा होता है जैसे कुछ लोगों के द्वारा नगद रुपे दिये जाते हैं कुछ के द्वारा सामान दिया जाता है जैसे कपड़े, आभूशन, यांत्रिक, उपकरण, साज सामान, अनाज, आधी इसमें सामिल होते हैं कहीं कहीं इसमें सौधी वाजी भी होती है जब लड़की का विभाव हो जाता है और उसके द्वारा पिता का घर छोड़ दिया जाता है तो काम करने बाले सर्दस्यों की कमी हो जाती है अधा बधु देने बाले परिवार की इस कमी बधु मूल द्वारा पूरी की जाती है इस तरह लड़की अपनी मायके के लिए संपत्ती वा प्रतिष्ठा पाने का माध्यम होती है इस प्रकार यादान प्रदान का आर्ट लड़की के मूल के विशे में अवगत कराता है थोड़ा सा ये सुनने में अच्छा नहीं लगता है पर ऐसा है हमाले समाल में बहुत सा बिज़ेस तरह की मानिताएं और भार्णाएं हैं दोसरा पॉइंट इसमें है दहज इसके बारे माँ भली भात परचित होंगे इसमें संपती बधु के साथ बर पक्च की ओर जाती है इसे सामानता दहज कहा जाता है ब्यापक अर्थ में बिसिस्ट स्रेणी वाले लेन देन को दहज कहा जाता है जो बधु पक्च की ओर से बर पक्च को दिया जाता है दहज नगदी वा सामान के रूप में दिया जाता है परंद दहज कानूनी अपराद है आप ये भी ध्यान रखेंगे कि जो दहज प्रता है वो कानूनन अपराद है अमारे कानून अपराद की स्रेड़ी में आता है दहज में जो तत्व सामिल हैं बेस प्रकार हैं अब दहज की पॉइंट क्या क्या है वे वस्तुएं वा उपहार जो बद्रू को बिभा के समय तथा बिभा के ठीक बात दिया जाता है ठीक है दोस्ता पॉइंट है वे वस्तुएं जो उसे साधी के कुछ सालों तक तिवहारों उसके बच्चों के जन्म मुंडन आद पर भी जाती है थर्ड पॉइंट है वे वस्तुएं जो साधी से पहले दी जाती है फॉइंट नेक्स पॉइंट में वे सभी वस्तुएं जो लड़की की सस्राल वालों को उपहार सरूब दी जाती है इस सभी सामिल रहती है आज दहज का अपराद है फिर भी यह लिया और दिया जाता है ठीक है फिर भी यह हमारे समाज में हमारे बड़े पैमाने पे लिया दिया जाता है दहज निसेद कानून भी बनाए गये हैं पर आज भी समाज में इसका प्रचलन है और निरंतर चल रहा है इस पाइंट से आपको भली भात पर चित हों में इसमें कोई असी बात नहीं है कि आपको याद न रहे ठीक है आई हो भी आपको समझ में आया होगा इ चलिए अब महतफूर कोषचन में लास्ट कोषचन इसको कुड़ लेते हैं यह चप्टर आपका इसी खतम होचाएंगा थी ede की परिभासा देते तो आपको जिस भी subject के वीडियो चाहिए हैं उसका आप मुझे code बताइए ठीक है अगर आपको BA subject ये चाहिए तो आप उसका तो course code बताइए और नाम बताइए और अगर आप BCA, MCA के चाहते हैं तो उसका आप मुझे course code या नाम बता सकते हैं तो आपको इन सब के मिल करते हैं सामान रूप में विभा एक समान संस्था है अगा समान रूप में हम कहें तो विभा क्या एक समान संस्था है जो समाज समाज द्वारा सिवक्रत नियमों के अंसार एक इस्त्री प्रुष के योन आवश्यक्ताओं को पूरा करती है बच्चों के जन्म को बैध रूप प्रदान करती है परिवार में उनका उचित पालन पोषण करनी की विवर्ष्था मानी जाती है परिवासा आप जो भी हैडिंग है इनको आप हाइलाइट करके लिखेंगे अगर आपको कुछ नहीं भी याद रहता है तो जितना भी याद रहता उसको आप अपने सब्दों में लिखतेंगे तो आपको अच्छे नमर मिल जाएंगे पर आप छोड़ के मत आएगा आपको इस थापना का समाज स्युकर्द तरीका है ये कुछ लोगों ने अपने अपने थौट दिये हैं अपनी विचार बताएं जिनको यहाँ पर बताया गिया है जैसे ये विचार आपको दिया है गिलिन ने बिभा इस्त्रियों और पुरुष को परिवारिक जीवन में प्रवे चीवन में प्रवेश करने वाली एक संस्था इन्होंने बताया है तैंक किये गए बिभा अब बिभा किस किस तरह से तैंक किये जाते हैं उनको जराब देख लेते हैं पूर्ग दिशा में जीवन साथी का चुनाओ सामानिता माता-पिता द्वारा किया जाता है जो भवी होने के कारण भवी जीवन साथी के सुब असुब को भली प्रकार समझ सकते हैं क्योंकि आपके माता-पिता का अन्भो आप से अधिक है इसलिए वो आपके जीवन साथी का सही चुनाओ कर सकते हैं इसलिए यह माना जाता है कि जो माता-पिता का निर्णे होगा वो ज यह अधिक प्रश्लित शरूब है टीक है और इस रूफ को हमारे मांनिता भी मिली है यह सबसे और प्रश्लित रूप भी है और यह सही सब लड़की-लड़की का भीभा मात्र पिता द्वारा निश्चित किया जाता है तो इसी त्इव भीभा कहा जाता है भारत में ते विभाओं के सम्मंध में कुछ नियम इस प्रकार है कुछ यहां पर आपको नियम में बताइगे हैं जो कि पॉरीं हैं आप बोइंट करके लिखेंगे ठीग़ है आपको क्या गताया गया है अंतर विभा को माना जाता है जिसके द्वारा विभा संमंध की सीमा निर्धारित की जाती है कि सेकड़ां पॉइंट में आपको बताया क्या है बहिर विभा प्रत्था बहिर विभा प्रत्था के नियम संमीलित रहते हैं जो गोत्र में विभा का निश्यद करते हैं बहर बीवा के अंदर क्या है कि हम सें गौत में बीवाद नहीं कर सकते हैं रणाजाता बासेर बहर बहर बहरती रिवाद IS आदेसात्मक और निश्यधात्मक नियम है, फोर्ट पाइंट में आपको बताया कि यहां पे कि वहरीती रिवाज सम्मीलित रहते हैं, जो कुछ सम्मंदियों अथवा सम्हू के मद्द विभा को बिसिस्ट बार्यता प्रकट करते हैं, यहां पे कुछ नियम दिये गए हैं, ज कि विभाओं के लिए जीवन साथी चुनने का स्रेश्टम तरीका बना हुआ है, यह जो नियम आपको दिये गए हैं, यहां बताएंगे हैं, वो हमारे यहां विभा को तरीका माना गया है, बताया गया है, तो आई होप यह आपको समझ में आया होगा, कोई चीद नहीं समझ कि विडियो बनाना चाहते हैं, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, थैंक यू अल आप यू, थैंक यू पर वाचिंग,